नमस्कार दोस्तों, Pooja Designs and Stitching में आपका स्वागत है। तो ये देखिए, एक topi बनाएंगे हम six month to one year baby के ये topi हम पहना सकते हैं। तो देखिए नौ बाई पंद्रह इसकी लंबाई चौड़ाई है हमारी, पंद्रह इंच लंबा और नौ इंच चौड़ा। तो इस तरीके से ये मैंने fabric लिया है। और ये देखिए जो राउंड में हम पट्टी लगाएंगे तो उसकी ये चार इंच चौड़ाई है और ये पंद्रह इंच इसकी लंबाई है। तो पंद्रह इंच हमारे जो बेबी का एक कान से लेके दूसरे कान तक का पूरा राउंड होगा, तो उसकी मेजरमेंट ये है। तो आप अपने अकॉर्डिंग बना सकते हैं मेजरमेंट लेके। तो ये देखिए इसको हम बीच में से फोल्ड कर लेंगे। मैंने बैक साइड में इसमें लाइनिंग लगाई है, ये कॉटन का fabric है और कॉटन की मैंने लाइनिंग लगाई है यहाँ पर। इस तरीके से डेढ़ इंच का ये देखिए हमने कर्व दे, दे देंगे यहाँ पर, डेढ़ इंच पर राउंड किया है हमने। और ये देखिए सेंटर में हम यहाँ पर कट लगा देंगे इस तरीके से। ये जो मेन fabric है उसको इस तरीके से हमें काट के तैयार करना है। तो ये देखिए ये जो हमारा सिर के ऊपर जो पट्टी लगेगी राउंड आएगा, ये टोटल इस तरीके से इसको मेजर कर लें। तो हमने जहाँ बीच में कट लगाया वहाँ तक है, तो हमारा एक पार्ट है जो कट का। इस तरीके से देख लिए लीजिए थोड़ा अंदाज से कि भाई कितने पाँच इधर और पाँच के समथिंग इधर हमारी ये यहाँ पर प्लेटें डलेंगी। तो पाँच की छः भी हो सकती हैं और अगर आप ज़्यादा छोटी डालें तो सात भी हो जाएंगी। तो नीचे से इस तरीके से आप एक इंच के समथिंग छोड़ दें और फिर उसके बाद में प्लेट डालना चालू करें। तो जो बीच सेंटर है वहाँ से लगभग पाँच छः एक साइड और पाँच छः एक साइड, तो उसमें क्या है कि जो आपका ऊपर की साइड जो हमने पट्टी काटी है उसके बराबर ही हमारी जो पूरा कपड़ा आ जाए। बहुत सिंपल है ये, जिसको सिलाई बिल्कुल भी नहीं आती वो भी इस तरह की topi बना के अपने बच्चों को आसानी से पहना सकते हैं। ये छोटे बच्चे की है, छः से छः मंथ से लेके और एक साल तक के बच्चे की। जब बड़ा है तो आप इसकी साइज बढ़ा लें कपड़े की। ये देखिए इस तरीके से राउंड में बिल्कुल आ गया है। और अब ये जो हमने पट्टी काटी थी इसकी मैं ये देखिए इसको आपको मेजर करके दिखा देती हूँ। ये बिल्कुल लगभग बराबर बराबर आई हमारी, देखो। और अब हम इसको पट्टी को सीधा रखेंगे और इस topi को इस तरीके से उल्टे में रखते हुए इस तरीके से जॉइंट यहाँ पर इसको जॉइंट लगा देंगे इसमें। ये देखिए ऊपर वाली जो पट्टी है वो हमने यहाँ पर जॉइंट कर ली है।
और अंदर से बिल्कुल देखिए फिनिशिंग के साथ है, कहीं कोई जॉइंट हमारा इस पट्टी में, इस topi में दिखाई नहीं देगा बिल्कुल भी, सारे अंदर के साइड सब दब जाएंगे। तो ये देखिए बिल्कुल ये उल्टी साइड है तो उल्टी साइड भी कितनी फिनिशिंग के साथ लगी है। अगर आप डबल कलर के fabric में बना चाह बनाना चाहते हैं और लाइनिंग ना लगाएं तो इसको रिवर्सेबल topi भी इसी तरीके से बनती है, क्योंकि किधर भी हमारा कोई सिलाई या कोई कट वगैरह कहीं नहीं दिखाई देता। तो आप अगर दो अलग अलग कलर के fabric से बनाना चाहें तो इसको रिवर्सेबल भी बना सकते हैं। ये देखिए पट्टी को इस तरीके से मोड़ लेंगे और सिलाई बिल्कुल हमारे अंदर की साइड दब जानी चाहिए और उसके ऊपर बिल्कुल किनारे से हमें ये सिलाई लगानी है। ये देखिए इस तरीके से ये सिलाई हमने यहाँ पर लगा ली है। अब यहाँ चाहें तो आप डबल सिलाई भी लगा सकते हैं इसके साथ में, पर मैं यहाँ पर एक गोटा पट्टी की लेस लगा रही हूँ क्योंकि ये लहरिए का कपड़ा है और इस तरह के कपड़े में अगर ये लेस वगैरह लगाते हैं तो topi बहुत सुंदर लगती है। तो मैं ये थोड़ी सी लेस लगेगी तो मैं इसको ऊपर इसमें लगा दूँगी और ये लेस बच्चे के कहीं चुभेगी नहीं, ये ऊपर की साइड आ जाएगी, कहीं अंदर की साइड इसका कोई। ये देखिए इस तरीके से ये ऊपर जो सिलाई लगाई थी हमने उस पर लेस को लगा लिया तो देखिए कितना सुंदर इसका लुक हो गया है। अब हम नीचे जो बांधने वाली पट्टी है वो लगाएंगे। तो पहले बैक साइड में हमने जो सेंटर में कट लगाया था उसके दोनों साइड एक बॉक्स प्लेट डाल लेंगे। देखिए कुछ इस तरीके से, ये देखिए, ये देखिए कितने अच्छे से प्लेट डल गई है। और ये जो डोरी बांधेंगे उसके लिए ये मैंने पट्टी ली है तो इसका सेंटर में कर लूँगी। दो इंच इसकी चौड़ाई है और लगभग बाईस इंच की इसकी लंबाई है। तो इस तरीके से देखिए इसको हम जॉइंट कर लेंगे। बीच में सेंटर से सेंटर को मैच करते हुए जॉइंट करेंगे तो क्या है दोनों साइड की जो डोरी बनेगी वो इक्वल बनेगी, कहीं से छोटी बड़ी नहीं बनेगी। इसलिए मैं बीच में से मैंने इसको जॉइंट कर लिया है। अब हम इसको मोड़ के ये देखिए दोनों साइड से इस तरीके से मोड़ेंगे और बीच में से इस तरीके से फोल्ड करते हुए पट्टी को इस पर पूरी पर सिलाई लगा देंगे। इसको ज़्यादा पतली ना बनाएं क्योंकि धोने वगैरह से ज़्यादा पतली हो जाती है तो बच्चे के गर्दन पर चुभती है, इसलिए थोड़ी मोटी रहने दें। ये देखिए कितनी सुंदर तरीके से ये बिल्कुल एक बड़ी मोटी पाइपिंग की तरह हमने इसको लगा दिया, बिल्कुल फिनिशिंग के साथ ये लगी है हमारी।
इस तरीके से ये देखिए पूरी पट्टी पर हम सिलाई लगा लेंगे। इस तरीके से ये पूरी topi हमारी लगभग कंप्लीट हो गई है। पूरा वीडियो ये पूरी कंप्लीट हमने stitching और कटिंग आपके साथ शेयर की है। अगर ये आपको अच्छी लगी हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर करें और मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ प्लीज़ मेरे चैनल को SUBSCRIBE ज़रूर करें। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you for watching.